नमस्कार, bnmu संवाद में आप सबों का हार्दिक स्वागत है। योग हमारे शरीर, मन एवं आत्मा के बीच समन्वय स्थापित करता है। इसके माध्यम से हम दीर्घकाल तक निरोगी जीवन जी सकते हैं और भौतिक एवं आध्यात्मिक उन्नति के शिखर पर पहुंच सकते हैं। यह बात bnmu कुलपति प्रोफेसर डॉक्टर R.K.P. Raman ने कही। वे सोमवार को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय सेवा योजना के तत्वावधान में आयोजित योगाभ्यास कार्यक्रम का उद्घाटन कर रहे थे। कुलपति ने कहा कि योग विश्व को भारत की बहुमूल्य then है। आज पूरी दुनिया योग की ओर आकर्षित है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस योग की वैश्विक महत्ता का प्रमाण है।
साधारणतया योग एक गणितीय शब्द है जिसका अर्थ होता है जोड़ना, योग का जोड़। और यह योग वास्तव में हमारे मन, हमारी आत्मा और हमारे शरीर को यह जोड़ने की प्रक्रिया है। यदि हम योग करेंगे तो हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा, मन प्रसन्न रहेगा, तनाव मुक्त रहेंगे और कार्य करने में भी हमें मन लगेगा। इसीलिए यदि मैं यह कहूं योग हमारी समग्र विकास का एक कुंजी है तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। योग से केवल शारीरिक ही नहीं बल्कि मानसिक, आध्यात्मिक, शैक्षणिक, सामाजिक, वैज्ञानिक सभी प्रकार के विकास होते हैं। इसीलिए यदि मैं यह कहूं कि योग विकास की जननी है तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। और इस योग के जन्मदाता, इसके जनक हम लोग पतंजलि को मानते हैं। और आज के समय में, आज के परिवेश में रामदेव बाबा का नाम हम लोग सुने हुए हैं। वे और इसमें बहुत सारे जैसे निराला जी हैं, ये लोग योग के क्षेत्र में बहुत आगे हैं, बहुत प्रशिक्षण लिए हैं। तो रामदेव बाबा अभी इस दिशा में हमारे योग गुरु हैं भारत के। सवाल यह उठता है कि 21 तारीख को ही हम लोग योग दिवस के लिए क्यों चुने, यह भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। हम लोग जानते हैं कि मकर संक्रांति के बाद सूर्य दक्षिणायन होता है और 21 जून को सबसे बड़ा दिन होता है। इस दिन सूर्योदय सबसे बहुत अर्लियर यानी सवेरे होता है और सूर्यास्त बाद में होता है, यानी साल में सबसे बड़ा दिन 21 को ही होता है, 21 जून को ही होता है। इसीलिए 21 जून को ही यह योग दिवस चुना गया।
आप सबों से अनुरोध है कि आप हमारे YouTube चैनल bnmu संवाद को सब्सक्राइब करें और हमारे इस वीडियो को लाइक एवं शेयर करना नहीं भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद, आभार, नमस्कार।